So hey guys first of all welcome to my channel Jharkhand lab. तो गाइस यहाँ पे देखिए अभी आप लोग के लिए एक बहुत ही समझो तो बहुत ही अच्छी गुड न्यूज़ है आप लोग के लिए कि यहाँ पे जो है अभी प्रैक्टिकल आप लोग को पता है कि प्रैक्टिकल कुछ सब्जेक्ट्स में बीस तीस नंबर का था और कुछ में यहाँ पे आप लोग देख सकते हो पचास नंबर का मिलेगा। यहाँ पे किसको मिलेगा वो सारी चीज़ें डिटेल में बताऊँगा, तो वीडियो को आप लोग पूरा देखना। एंड यहाँ पे देखिए वोकेशनल में पचास अंक का प्रैक्टिकल, मतलब जो है वोकेशनल सब्जेक्ट्स में जो है पचास अंक का प्रैक्टिकल अब होगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए मैट्रिक इंटर परीक्षा रांची हिंदुस्तान ब्यूरो झारखंड बोर्ड की मैट्रिक और इंटर की परीक्षा, इंटरमीडिएट की जो परीक्षा है, मतलब लिखित जो परीक्षा है आप लोग की होने वाली चौदह मार्च से शुरू होनी है। इससे पूर्व जो है प्रैक्टिकल और आंतरिक मूल्यांकन का कार्य चल रहा है और इससे पूर्व जो है प्रैक्टिकल और आंतरिक मूल्यांकन का कार्य चल रहा है। मैट्रिक व इंटरमीडिएट के समान विषयों के प्रैक्टिकल व इंटरनल असेसमेंट के साथ साथ वोकेशनल का भी अलग से प्रैक्टिकल व असेसमेंट होगा। यानी कि यहाँ बोला जा रहा है कि जो मैट्रिक और इंटर की जो परीक्षा का प्रैक्टिकल होता है वो तो होगा ही, लेकिन यहाँ पे जो वोकेशनल सब्जेक्ट्स हैं उनकी भी प्रैक्टिकल की परीक्षाएँ कराई जाएंगी, लेकिन अलग से बट साथ में ही कराया जाएगा, ठीक है। जहाँ यहाँ पे देखिए जहाँ सामान्य विषयों का बीस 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 से तीस अंकों का प्रैक्टिकल होता है, ठीक है, या आंतरिक मूल्यांकन होगा। यानी कि बोला जा रहा है कि जहाँ पे सामान्य विषयों का जो प्रैक्टिकल है या फिर इंटरनल असेसमेंट है वो बीस से तीस अंकों का होता है, वही वोकेशनल में अंक की प्रायोगिक परीक्षा, देखिए अंक की प्रायोगिक परीक्षा व आंतरिक मूल्यांकन होगा। यानी कि अब जो है यहाँ पे वोकेशनल के जो पचास अंकों का प्रैक्टिकल और आंतरिक मूल्यांकन यानी कि इंटरनल असेसमेंट्स कराए जाएंगे। इसके लिए स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने झारखंड एकेडमिक काउंसिल और राष्ट्रीय कौशल विभाग निगम को निर्देश दे दिया। यानी कि हम बोला जा रहा है झारखंड एकेडमिक काउंसिल एवं यहाँ पे जो बोला जा रहा है कि राष्ट्रीय कौशल विकास निगम को निर्देश भी दे दिया है। किसने? तो स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने, ठीक है। झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद ने आ, कहा कि राज्य में चार सौ छियालीस हाई स्कूल और आ, हाई स्कूल और प्लस टू स्कूल में व्यावसायिक शिक्षा की पढ़ाई होती है। यानी कि जहाँ पे व्यावसायिक बोले तो वोकेशनल सब्जेक्ट्स की पढ़ाई कराई जाती है, ठीक है। यानी कि बोला जा रहा है यहाँ के कि चार सौ छियालीस जो है ऐसे प्लस टू और हाई स्कूल हैं जहाँ पे जो है वोकेशनल की पढ़ाई कराई जाती है। मैट्रिक और इंटरमीडिएट की परीक्षा में व्यावसायिक शिक्षक शिक्षा पाठ्यक्रम में शामिल होने वाले छात्र छात्राओं का पचास अंक का प्रायोगिक मूल्यांकन किया जाना निर्धारित किया गया। यानी कि जो वोकेशनल सब्जेक्ट में मैट्रिक और इंटरमीडिएट की परीक्षा में बैठेंगे उनको जो है प्रैक्टिकल का जो मार्क्स है वो पचास नंबर दिया जाएगा। सत्रह अंकों पर पास हो जाएंगे, यानी कि बोला जा रहा है सत्रह अंकों पर पास हो जाएंगे। बीस अंक अंकों का प्रायोगिक परीक्षा आंतरिक मूल्यांकन स्कूल से और किया से किया जाएगा और छात्रों को प्रोजेक्ट वर्क व पोर्टफोलियो के लिए बीस अंक मिलेंगे। यानी कि बोला जा रहा है कि यहाँ पे बोला जा रहा है कि जो विद्यार्थी हैं सत्रह अंक में पास कर जाएंगे, यानी अगर इनका जो है वोकेशनल वालों का सत्रह अंक आता है तो ये पास कर जाएंगे, जिसमें जो कि है बीस अंक बीस अंक अंकों का प्रायोगिक आंतरिक मूल्यांकन स्कूल से और किया जाएगा और आ, किया जाएगा। छात्रों के प्रोजेक्ट वर्क और प्रोजेक्ट वर्क मतलब प्रोजेक्ट वर्क जो मतलब जो आप लोगों को जो प्रोजेक्ट वगैरह बनाने को जो मिलेगा तो वो प्रोजेक्ट वर्क हो गया आप लोगों का प्रोजेक्ट वर्क, ठीक है। और उसका पोर्टफोलियो के लिए आप लोग को भी अंक मिलेंगे। वही तीस अंक में बीस अंक संबंधित वोकेशनल के स्किल में अपनी दक्षता को दिखानी होगी, जबकि दस अंक इंटरव्यू में दिए जाएंगे। यानी कि बोला जा रहा है कि यहाँ पे कुछ अंक आप लोग को प्रैक्टिकल, यहाँ पे देखिए प्रायोगिक व आंतरिक मूल्यांकन के रूप से आपको दिया जाएगा, ठीक है। कुछ आप लोग को प्रोजेक्ट वर्क व पोर्टफोलियो के माध्यम से दिया जाएगा। वही तीस अंक में से बीस अंक जो है आप लोग को वोकेशनल स्किल्स में कुछ आपसे बनवाया जाएगा, उसके थ्रू आप लोग को दिया जाएगा। कुछ स्किल स्किल के माध्यम से अगर आप कुछ अच्छा परफॉर्म करते हो तो उसमें जैसा भी आप परफॉर्म करोगे उस अकॉर्डिंग आपको मार्क्स मिलेगा। और वही दस अंक जो बच जा रहे हैं वो आपको इंटरव्यू यानी कि आपसे मॉक टेस्ट वगैरह यानी कि आपके सामने आपको सामने खड़ा करके कुछ सवाल पूछे जाएंगे, फिर कुछ इंटरव्यू आपसे लिया जाएगा जिसके माध्यम से आपको दिया जाएगा, ठीक है। जैक ने, ने छात्र छात्राओं की सूची सौंपी, यानी कि झारखंड एकेडमिक काउंसिल ने मैट्रिक व इंटर की परीक्षा में शामिल होने वाले व्यावसायिक शिक्षा के छात्रों की सूची राष्ट्रीय कौशल निगम नई दिल्ली को सौंप दी। यानी कि जो बोला जा रहा है कि यहाँ पे जो है झारखंड एकेडमिक काउंसिल में मैट्रिक और इंटर के मेरिट के परीक्षा में जो भी विद्यार्थी वोकेशनल में यानी कि व्यावसायिक परीक्षा देंगे उनका जो है जो भी लिस्ट है वो यहाँ पे राष्ट्रीय कौशल विकास निगम नई दिल्ली को सौंप दिया गया है। वही निगम की ओर से अभी निगम की ओर से भी सभी सेक्टर्स स्किल काउंसिल के द्वारा उपलब्ध कराए गए मूल्यांकनकर्ता को छात्र छात्राओं का प्रैक्टिकल के बाद उसका अंक जैक को उपलब्ध कराने को कहा गया। यानी कि बोला जा रहा है कि जो भी मूल्यांकन वगैरह हो जाने के बाद जो भी अंक होगा वो जैक उपलब्ध कराएगा किनको, तो यही राष्ट्रीय कौशल विभाग वालों को, ठीक है। यानी कि जो भी है उनको दे दिया जाएगा मार्क्स, ठीक है। उसके बाद जो भी आप लोग का जो डिटेल है मैंने आप बता दिया यहाँ पे। एंड बहुत सारे बच्चे पूछेंगे कि क्या इनको भी मिलेगा, तो जो विद्यार्थी वोकेशनल सब्जेक्ट्स नहीं दिए हैं यानी कि जिनका टेंथ में साइंस है, मैथ्स है, फिजिक्स है, सॉरी फिजिक्स बोल रहा हूँ, हिंदी है, इंग्लिश वगैरह है, तो वो नहीं होंगे, ठीक है। वोकेशनल सब्जेक्ट अपना आप लोग जो डेट शीट आप लोग को मिला है उसमें देखिएगा आप लोग का वोकेशनल सब्जेक्ट्स का वहाँ पे जिक्र किया गया है, तो वहाँ से आप लोग देख सकते हो कौन कौन से वोकेशनल वाले विद्यार्थी हैं या फिर कौन कौन से वोकेशनल सब्जेक्ट्स हैं। उसके बाद आप अनुमान लगा सकते हो कि इनको किनको मिलना है। लेकिन जो जनरल सब्जेक्ट्स है जैसे कि physics, chemistry, sorry science, commerce, arts हो गया, ठीक है। उसके बाद आप लोग का टेंथ में आप लोग जो नॉर्मली कहते हैं हम लोग क्या यहाँ पे आप लोग का साइंस हो गया, एस एस टी हो गया, हिंदी हो गया, इंग्लिश हो गया, मैथ्स हो गया, तो इन सारे विषयों का आप लोग को जो है वोकेशनल सब्जेक्ट्स नहीं माना जाता है, ठीक है। तो इन सभी विषयों में आप लोग को यहाँ पे बीस और तीस अंकों का ही आंतरिक मूल्यांकन और प्रैक्टिकल की परीक्षाएं कराई जाएंगी और इतना ही आप लोग को मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। I hope कि आप सबको अब तक एडमिट कार्ड भी मिल चुका होगा, आप सबका प्रैक्टिकल एग्जाम्स भी हो गया होगा, और नहीं हुआ है तो बहुत ही जल्द करा भी लिया जाएगा, ठीक है। तो जो भी है गाइस मैंने आप लोगों को बता दिया वीडियो में। वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। तो मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks for watching this video guys.